ओल्ड कामठी रोड के अंतर्गत आने वाला ओम साई नगर में रोजाना दिन रात अलग अलग परिसर के सैकड़ों जरूरतमंदों को खाना बांटा जा रहा है। इस काम के लिए तमाम कार्यकर्तागण काम कर रहे हैं।
ओम साई विकास बहुउद्देशीय संस्था व चैतन्य चैरिटेबल संस्था विश्व हिंदू परिषद इनके संयुक्त तत्वावधान में ओल्ड कामठी रोड के अंतर्गत आने वाला ओम साई नगर में रोजाना दिन रात अलग अलग परिसर के हजारों नागरिकों को खाना खिला रहे हैं। जब से लॉकडाउन हुआ है, लोग अपने घरों में ऐसे में बेसहारा और जरूरतमंद भूखे मर रहे हैं। ऐसे में शहर के कुछ स्वयंसेवी संस्थाएं आगे आकर ऐसे जरूरतमंदों को खाना खिला रहे हैं। जब से शहर में लॉकडाउन किया गया तब से लेकर अब तक और उससे भी आगे यदि लॉकडाउन रहता है तब तक लोगों को खाना इन संस्था की ओर से पैकेट देकर मदद कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। खाने में हर रोज सब्जी, रोटी, चावल दिया जा रहा है। इस बारे में संस्था के पदाधिकारियों ने INBCN समक्ष जानकारी दी। जूना कामठी रोड के ऊपर में ओम साई नगर है, यहाँ पे हम आए हुए हैं। हम आपको बता दें कि यहाँ पे प्रतिदिन हजारों लोगों को खाना खिलाया जाता है। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे में ये तमाम जो यहाँ पे कार्यकर्ता बड़ी संख्या में दिखाई दे रहे हैं, ये ओम साई नगर के हैं और ये लोग पिछले कई दिनों से ऐसे बेसहारा और जरूरतमंद लोगों को दो टाइम खाना खिला रहे हैं। यह सबसे बड़ी बात है। आइए हम उन नौजवानों से बात करते हैं। सर, ये बताइए कि जिस तरह से आप जो खाना बनाकर जो खिला रहे हो, क्या कहना चाहोगे इस बारे में?
सर, हम प्रतिदिन दोनों टाइम का खाना हज़ार लोग, लोगों को पैकेट द्वारा उनके घरों तक जाके उनको दे, देते हैं। जिनको ज़रूरत है हम उन्हीं को खाना खिलाते हैं, ना कि सभी को कंपलसरी नहीं खिलाते हम लोग। ये हमारा रोज़ का रूटीन बन गया है, जब तक लॉकडाउन ख़त्म नहीं होता तब तक, या उसके आगे भी हम लोग को खिला, खिलाना चाहेंगे।
सर, ये बताइए कि अब तक के कितने लोगों को आप खाना खिला चुके हो या कितने लोगों रोजाना खाना खाते हैं?
कम से कम सवेरे हमारे यहाँ पे 500 से साढ़े पाँच सौ तक सुबह और शाम को वही संख्या में हम लोग रोज़ाना खाना खिला रहे हैं। और ये लॉकडाउन जब से शुरू हुआ है तब से अभी तक हम खाना प्रतिदिन मतलब लोगों को घर घर में पहुँचा के उनको खिला ही रहे हैं और आगे भी हम लोग यही चालू ही रखेंगे।
इस प्रकार का खाना खिलाना एक प्रकार की ये देश सेवा, ऐसा आपको लगता है क्या?
देश सेवा यही मानव धर्म है हमारे लिए। हम विश्व हिंदू परिषद के माध्यम से मैं अपना परिचय देना चाहता हूँ। मैं उत्तर nagpur सहमंत्री मुकेश जी तसरे, उसी प्रकार ओम साई नगर बहुउद्देशीय संस्था और चैतन्य की चैरिटेबल ये संस्था मिला के हम तीनों ये कार्य किए जा रहे हैं। जब तक कि लॉकडाउन है तब तक कि हम मदद करेंगे।
क्या क्या खाने में क्या क्या खिलाते हो?
रोटी है और सब्जी है एक टाइम का और शाम का चावल।
तो आप देख सकते हैं कि अभी यहाँ गर्मा गर्म पुलाव भी बन चुका है और इतना ही नहीं तो लोग यहाँ पे बड़ी संख्या में, ये कार्यकर्ता लोग हैं और ये हर परिसर में जाते हैं, कई लोगों को खाना खिलाते, बेसहारा जरूरतमंदों को खाना खिलाना ये सबसे बड़ी बात है और इसे मानव धर्म भी कहा जाता है। और दान में दान सबसे बड़ा भोजन दान, ये सबसे बड़ा श्रेष्ठ दान है। और भोजन दान आए दिन लोग देश सेवा जैसा, देश की जैसे सेवा करते हैं उस प्रकार का ये कामकाज कर रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात है। लॉकडाउन भले ही जब भी खत्म हो, लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी लोगों का खाना खिलाने का ये काम बदस्तूर जारी रहेगा, ऐसा भी ये इन तमाम कार्यकर्ताओं ने कहा है। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur.